नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए, हमारा थोड़ा साथ दे दीजिए। दोस्तों, आज संसद का दूसरा दिन था, 18वीं लोकसभा के पहले सत्र का दूसरा दिन, लेकिन आज सदन में जो कुछ देखने को मिला शायद आपको दोबारा ना देखने को मिले। खैर, अब आदत भी पड़ गई होगी आपको ऐसी ऐसी अजीबोगरीब चीजें देखने की जो कभी सोचा नहीं था। क्या आप सोच सकते हैं कि सदन में जब अपने पद की शपथ ले रहे हैं सांसद, कोई कह रहा है जय हेडगेवार जय मोदी, कोई कह रहा है जय हिंदू राष्ट्र, कोई कह रहा है जय फिलिस्तीन और कोई कह रहा है जय श्री राम। ऐसी ऐसी चीजें सदन के अंदर जो संविधान के खिलाफ है, जिसका संविधान में जो है वो मना है जिस बात का जिक्र करना, वो वहां पर किया गया शपथ के साथ। क्या जरूरत थी इसकी? और सारे के सारे आप समझ गए होंगे नारों से ही कि किस तरफ के लोग थे। हेडगेवार की जय कौन बोल सकता है, जय श्री राम कौन बोल सकता है, जय हिंदू राष्ट्र कौन बोल सकता है, और फिलिस्तीन जय फिलिस्तीन बोलने वाले ओवैसी थे। तो इस तरह के नज़ारे शपथ ग्रहण के टाइम मिल रहे संसद में। तो खैर, ये तो छोटी बात है, सबसे बड़ा नौटंकी, सबसे बड़ा तमाशा तो खुद प्रधानमंत्री ने कर दिया सदन में, जो आज तक नहीं हुआ सदन में वो प्रधानमंत्री जी ने कर दिया। जी हाँ, loksabhaspeaker के चुनाव की बात कर रहा हूं मैं। पहले कभी नहीं हुआ ऐसा कि स्पीकर का चुनाव हो, लेकिन इस बार हो रहा है। किसकी वजह से? प्रधानमंत्री मोदी की जिद की वजह से। जिद क्या कि मैं तो ओम बिरला को ही बनाऊंगा। ओम बिरला को क्यों बनाऊंगा? क्योंकि पिछली बार एक आंख नाक कान सब बंद करके मेरा हुक्म सुना था। चलिए वो भी ठीक है, लेकिन डिप्टी स्पीकर भी नहीं दूंगा। समर्थन तो चाहिए, विपक्ष सहमति से एक स्पीकर को चुने, लेकिन मैं बदले में डिप्टी स्पीकर का पद नहीं दूंगा विपक्ष को। क्यों नहीं दूंगा? पिछले वीडियो में बताया था मैंने, नहीं पता तो वीडियो देख लीजिए पिछला। मोटा मोटा बता देता हूं कि अगर डिप्टी स्पीकर विपक्ष का होगा तो बहुत कड़े वक्त में मोदी जी को भारी पड़ सकता है। इसलिए कहा, पिछली बार तो स्पीकर बनाया ही नहीं था, डिप्टी स्पीकर था ही नहीं, माफ कीजिएगा, और इस बार मैं विपक्ष को तो दूंगा ही नहीं, हो सकेगा बनाऊंगा ही नहीं, अगर जरूरत भी पड़ी तो अपने में से ही बनाऊंगा किसी को। तो ये सब संसद में हो रहा है। प्रधानमंत्री की जिद की वजह से मैंने सुबह के पहले वीडियो में कहा था, लाइव वीडियो में, कि हमारा और आपका करोड़ों रुपया खर्च हो रहा है, हमारे टैक्स का पैसा खर्च हो रहा है, क्योंकि जो संसद का सत्र चलता है उस पर जो करोड़ों हजारों करोड़ रुपया खर्च होता है वो हमारा ही तो होता है।
लेकिन इस सब के बीच में प्रधानमंत्री ने कोशिश तो की कि मैं बताऊं कि बेशक मेरी 240 सीटें आई हैं, बेशक मुझे पूरा जो है वो नहीं मिला है, मेजॉरिटी नहीं मिली है, लोगों ने मुझे पूरा समर्थन नहीं दिया, लेकिन मैं नहीं बदलूंगा। मैं तो अब भी वही मोदी हूं जो 10 साल से था, यानी अपनी अकड़ में ही रहूंगा। ये संदेश देने की कोशिश की और एक संदेश इससे और साफ दिया कि मैं नहीं बदलूंगा। आप और हम उम्मीद कर रहे थे ना कि अब गठबंधन की सरकार है, अब तो मोदी जी को बदलना पड़ेगा। मोदी जी ने शुरू भी कर दिया था, मित्रों की जगह दोस्तों कहना शुरू कर दिया है, मोदी का परिवार या मोदी मोदी कहने की जगह एनडीए का परिवार कहना शुरू कर दिया है। लेकिन वो सब दिखावी आडंबर है। अंदर से मोदी जी वही है कि मैं नहीं बदलूंगा। और यही संदेश देना चाह रहे थे पूरे देश को, यही संदेश देना चाहते विपक्ष को, यही संदेश देना चाहते अपने सहयोगियों को। लेकिन इस चक्कर में मोदी जी एक बहुत बड़ी गलती कर बैठे। इस चक्कर में मोदी जी ने यह भी संदेश दे दिया कि दरअसल मोदी जी शायद अंदर ही अंदर इस बात के लिए भी तैयार हैं कि ये सरकार पूरी नहीं चलेगी, मध्यावधि चुनाव के लिए कभी भी तैयार रहना पड़ सकता है। मोदी रिस्क लेने के लिए तैयार है। इस कदम से तो ये साफ झलकता है कि मोदी जी अपने जो तरीका है काम करने का उससे नहीं हटेंगे, रिस्क लेने के लिए तैयार है और मध्यावधि चुनाव के लिए भी तैयार है। जी हाँ, मध्यावधि चुनाव का इशारा इससे मिलता है। कैसे मिलता है, इसके लिए आपको गणित समझना होगा। आइए, जो एनडीए ने और इंडिया ने जो दोनों ने उम्मीदवार उतारे हैं, ओम बिरला और के सुरेश, अब इन दोनों के गणित के हिसाब से देखें तो गणित के हिसाब से तो लगेगा कि इंडिया गठबंधन नहीं जीत सकता, एनडीए का जीतेगा, लेकिन इंडिया गठबंधन ने कुछ कैलकुलेशन तो की है। अब देखिए, सबसे पहले टोटल आंकड़ा देखिए। टोटल आंकड़ा है 242 सांसदों का, दो पाँच सौ बयालीस, माफ कीजिएगा, पाँच सौ बयालीस सांसदों का। अब आप कहेंगे 542 क्यों, तो आप भूल गए कि राहुल गांधी ने अभी अभी वायनाड से इस्तीफा दिया है, तो एक सीट खाली है। 542 कुल सांसद है, जिसमें से एनडीए के 293 है और इंडिया गठबंधन के 233 है और अन्य 16 है, यानी 273 चाहिए स्पीकर पद पर जीत हासिल करने के लिए, तो उससे 20 ज़्यादा है इंडिया एनडीए के पास। और जबकि इंडिया गठबंधन के पास अगर अदर्स को भी मिला लें तो भी तकरीबन तकरीबन 23 सीट कम पड़ती है, 23-24 सीट कम पड़ती है। तो ऐसे में क्या, ये देखिए, ये है इंडिया गठबंधन, पूरी पार्टियों का देखिए, कांग्रेस की 98 सीट से लेके आप सारा आंकड़ा देख लीजिए, ये टोटल इंडिया गठबंधन है जो आंकड़ा बैठता है।
अब दूसरी तरफ आंकड़ा देखिए किसका, एनडीए का, मोदी जी के एनडीए का पूरा है, बीजेपी की 240 से लेकर नीचे तक। लेकिन ये जो बीच में हाईलाइटेड है ना, खेल सारा यही है। इंडिया गठबंधन इन्हीं पे बहुत बड़ा रिस्क ले रहा है या इन्हीं पे दाव लगा रहा है। ये 40 सांसद, जिसमें से टीडीपी के 16, जेडीयू के 12, शिवसेना शिंदे के 7 और एलजेपी रामविलास के 5, 40 सांसद हो जाते हैं। इनमें से अगर मान लीजिए थोड़ा बहुत किसी ने क्रॉस वोट कर दिया, फिर क्या होगा? आधों ने भी क्रॉस कर दिया, 40 में से 20 ने कर दिया, तो क्या होगा? अब आप कहेंगे कि ये क्यों क्रॉस करेंगे भाई? क्रॉस इसलिए करेंगे कि उसकी एक वजह है, लेकिन उससे पहले जरा ये अन्यों की संख्या भी एक बार देख लीजिए। अन्य है कितने? 16, जिसमें से 7 इंडिपेंडेंट है और 4 वाईएसआरसीपी के हैं, बाकी और एक एक करके छोटी छोटी पार्टियों के हैं। तो मैं बता रहा था कि ये क्यों कर सकते हैं, क्यों मोदी जी ने अपने लिए गड्ढा खोद दिया, बहुत बड़ा गड्ढा खोद दिया है ये जो स्पीकर को मामले को लेकर तूल देके गड्ढा ऐसे खोल दिया है प्रधानमंत्री ने कि एक तो मैंने कहा मध्यावधि चुनाव के लिए वो तैयारी उन्होंने दिखा दिया, पूरे सबको बता दिया, अपने सहयोगियों को भी, इंडिया गठबंधन को लिए भी कि मैं तैयार हूं। दूसरा, ये जो 4 मैंने पहले दिखाई थी आपको हाईलाइटेड टीडीपी और वो, इन्हें सीधा मैसेज मिल गया है कि आप जितना मर्जी बार्गेन कर लेंगे मेरे साथ, मैं तो वही करूंगा जो मुझे करना है। ओम बिरला को पिछली बार भी इन पार्टियों ने देखा था कि ओम बिरला ने किस तरह से loksabhaspeaker के पद पर बैठ के काम किया था, और ये भी उन्हें अच्छी तरह मालूम है सबको कि प्रधानमंत्री बहुत जल्दी तोड़फोड़ शुरू करेंगे अपना 272 का आंकड़ा हासिल करने के लिए। अगर उन्हें मध्यावधि चुनाव से बचना है तो उसके लिए सबसे पहले निशाने पे यही पार्टियां आएंगी। अब ये पार्टियां अभी समझ गई इशारा, अभी कर दिया तो ठीक, जिसपे इंडिया गठबंधन दाव लगा रहा है कि शायद कुछ कर जाए, मान जाए, नहीं तो आगे ये समझ गई हैं कि इन्हें कितना खतरा है, इसलिए हमेशा ये एज पे रहेंगी पार्टियां और जब इन्हें मौका लगेगा उसी दिन किनारा कर लेंगी मोदी जी से। इसलिए मैं कह रहा हूं कि स्पीकर बनाने के चक्कर में, डिप्टी स्पीकर ना देने के चक्कर में मोदी जी ने इतना बड़ा गड्ढा अपने लिए खोद दिया है। अब इस गड्ढे में कल गिरे ना गिरे, लेकिन आने वाले वक्त में जरूर गिरेंगे, क्योंकि ये अड़ियलपन का जो एक नमूना दिखाया है मोदी जी ने, इससे नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू तो बहुत अच्छी तरह से वाकिफ है। शायद शिंदे या चिराग पासवान ना समझते हो, लेकिन नीतीश कुमार और नायडू तो बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। अब वो बार्गेन करेंगे, हार्ड बार्गेन करेंगे, हार्ड बार्गेन करेंगे, नहीं मानेंगे मोदी जी, जाहिर सी बात है, जब इस पे नहीं माने तो वहाँ का मानेंगे, जब नहीं मानेंगे तो वो कहीं ना कहीं अंदर बात रहेगी और मौका देखते ही ये दोनों नीतीश कुमार और नायडू अपना काम कर देंगे। दूसरी तरफ पार्टी के अंदर भी मोदी जी ने अपने लिए बहुत बड़ा गड्ढा खोद दिया है।
विपक्ष को समर्थन के लिए, सहमत करने के लिए सहारा किसका लिया? राजनाथ सिंह का। राजनाथ सिंह सबसे वरिष्ठ नेता है और विपक्ष में भी उनकी जो है इज्जत है, दोनों के दोनों पक्ष उनको सुनते हैं। उनको फोन करने के लिए चुना मोदी जी ने कि खड़गे को फोन वो करेंगे, और उन्होंने कहा तीन फोन किए मैंने, लेकिन जब उनसे वापसी फोन करने को कहा गया डिप्टी स्पीकर को लेके, तो राजनाथ सिंह फोन नहीं कर पाए बेचारे। ऐसे में हुआ क्या, ऐसे में बीच में अब फंस गए राजनाथ सिंह, ना वो बोल पा रहे हैं। जब उनसे सुबह रिपोर्टरों ने पूछा तो सिर्फ उन्होंने इतना ही कहा कि मेरी तीन बार खड़गे जी से बात हुई है, क्या बात हुई क्या बात नहीं हुई ये उन्होंने नहीं बताया। कैसे बताएं, फंस गए हैं बीच में। मोदी जी ने अपने फायदे के लिए उनके संबंधों का फायदा उठा दिया है। अब राजनाथ सिंह हो गए, नितिन गडकरी हो गए, पहले ही पार्टी के अंदर एक बहुत बड़ी फौज खड़ी हो गई है मोदी जी के खिलाफ, वो भी तो मौका देखते ही चौका मारेंगे ना, वो भी थोड़ी छोड़ेंगे। तो इन सब को देखते हुए जिस तरह का जोश विपक्ष का सदन में दिख रहा है, अभी संविधान की प्रतियां लेकर शपथ ले रहे हैं, मणिपुर के नारे लग रहे हैं, और आगे फ्रंट रो में बैठ के राहुल गांधी और अखिलेश यादव पूरे सदन की कार्रवाई को चला रहे हैं, विपक्ष को हैंडल कर रहे हैं। वो अपने आप में बड़ा एक अलग सा सीन है जो शायद मोदी जी ने नहीं सोचा था कि ऐसा होगा। कल के जो वोटिंग है उसमें तृणमूल कांग्रेस का रुख देखने का भी बड़ा इंटरेस्टिंग है कि तृणमूल कांग्रेस क्या करती है। अगर तृणमूल कांग्रेस एब्सटेन करती है तो चीज़ें कुछ खास अच्छी इंडिया गठबंधन के नहीं है, लेकिन अगर इंडिया गठबंधन के साथ टीएमसी भी खड़ी रहती है तो मोदी जी के लिए अच्छी खबरें नहीं है। और राहुल गांधी और अखिलेश यादव तो लगातार नतीजे आने के बाद से कह रहे हैं कि ये सरकार ज़्यादा लंबी नहीं चलेगी, ये सरकार अपने बोझ से खुद गिर जाएगी। वो जो कहते हैं ना राहुल गांधी कि मेरे हमारे संपर्क में बहुत सारे एनडीए के छोटे घटक हैं, वो ऐसे ही नहीं कहते, मैं कई बार कह चुका हूँ। एक आध बार तो आदमी कह देता है जुमले के तौर पे, लेकिन बार बार एक ही बात कहना राहुल गांधी के लिए तो फिलहाल फिट नहीं बैठता, क्योंकि उन्होंने जितनी बातें कही हैं वो उस पर खरे उतरे हैं, वो अपनी बातों पे उन्होंने कायम रहे हैं और वो बाद में सच भी निकली है। राहुल गांधी का ट्रैक रिकॉर्ड तो पिछले दस साल का यही है। तो ऐसे में अगर वो बार बार कह रहे हैं तो इसका मतलब झूठ नहीं बोल रहे। एक तरफ वो, एक तरफ प्रधानमंत्री का इस तरह का अड़ियल रवैया, दूसरी तरफ पार्टी के अंदर उनके खिलाफ बगावत, ये सब के सब देश को मध्यावधि चुनाव की तरफ धकेल सकती है। अब अगर मध्यावधि चुनाव होगा, फिर से वही बात कहूंगा, नुकसान इन नेताओं का नहीं है, नुकसान मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे बुजुर्गों, हमारा और आपका ही है। भाई सुबह से शाम तक मेहनत करते हैं हम, फिर जाके चार पैसा कमाते हैं, उसमें से सरकार को ईमानदारी से इनकम टैक्स देते हैं, ये सोच के कि ये इनकम टैक्स हमारे भले के लिए इस्तेमाल होगा। लेकिन इस तरह से बर्बाद किया जाएगा हमारे इनकम टैक्स को, तो मुझे तो बहुत तकलीफ़ होती है, आपको होती है या नहीं होती मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे बहुत तकलीफ़ होती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। नमस्कार।